हिमाचल प्रदेश के सबसे बड़े महोत सफ कांगणा वाली कार्निवल में आपका स्वागत है आज हम अपने सुन्दर से प्रदेश की एक अवस्मर्णिय यात्रा पर निकल रही है एक ऐसी यात्रा जिसमें हम हमाचल की समृत संस्कृती अप्रतीन सुन्दर्ता और गौरवशाली इतिहास का साक्षी बनेंगे इस यात्रा में हम केवल हमाचल को देखेंगे नहीं बलकि महसूस भी करेंगे तो अपनी सीट की पेटिया बांद लीजिये क्योंकि ये सफर बहुत ही रोमांचक होने वाला है एक देश जो चीवन संस्कृती और सनातन परंपराव से प्रवाहमान है इस विशाल देश का प्रतेक राज्य अपनी एक अलग दुनिया से परिपूर्ण है उत्तर में हिमाले से दक्षिन में विशाल सागर तक विविद रंगों से भरा एक वाइब्रिन देश ये है वो भारत जिसका सपना गांदी जी ने देखा था एकता से पूर्ण संगठित भारत आज हम हमारे इस देश को सेलिब्रेट कर रहे हैं जो दुनिया के लिए एक निसाल बन गया है आज गांधी जैनती पर हम उस दूर दर्शी महापुरुष को याद करते हैं जिनोंने हमें स्वर की ताकत से परिचित करवाया गांधी जी ने केवल आजादी नहीं दिलाई बलकि जीवन जीने का एक तरीका सिखाया स्वदेशी स्वराज और एकता के दम पर देश को आगे ले जाने का तरीका गांधी जी के इस मंत्र को हिमाचल ने पूरी तरह अपनाया है उनकी ये फिलोजफी हिमाचल की जीवन शैली में दर्शित है जिसमें कोई बनावट नहीं है बलकि एक सिंप्लिसिटी है जो अंदर से मजबूत है अब देखते हैं ऐसा सिंबल जो बापू के आईडियल्स का निशान है चर्के को गांधी जी ने एक रेविलूशनरी टूल बनाया था उसी स्वदेशी स्वराज और आत्मनिर्भरता का एक प्रती इस चर्के ने एक जमाने में आत्मनिर्भरता का सफना बुना था हिमाचल का हैंड लूम भी उसी ट्रडिशन को आगे बढ़ाता है यहां का हैंड लूम एक धरोहर है जो पीडियों से चला आ रहा है एक सिलसला जो कभी नहीं थमा है यह चर्खा आज हमें अपनी कहानी सुनाता है अब थोड़ा जूम करते हैं हिमाचल प्रदेश पे जहां हमारा एक्च्वल अड्वेंचर शुरू होता है चलिए, रुख करते हैं हिमाचल के शांत पहाडों का नेचर का एक परफेक्ट क्यूजिन जो हाट और सोल को कनेक्ट करता है हिमाचल के पहाड ये सिर्फ एक जगा नहीं एक स्पिरिच्वल एक्स्पीरियंस है यहां की हवा में एक अलगी जादू है जो आपको जीवन के वास्तविक आनन्द से अफगत करवाता है हर ट्रेकर का सपना और हर ट्रावलर की पीस्फुल देस्टिनेशन जुस्ट लुक अथ व्यूज पहाड़ों को सिर्फ देखने में मजा नहीं है उनको फील करना भी जरूरी है और इससे बेटर फील कैसे आएगा लेट्वेंचर सेकर्स यह रहा है माचल का अल्टिमे त्रिल पारग्लाइडिंग एक रिमाइंडर है कि कभी-कभी रिस्क लेना भी जरूरी होता है क्योंकि वही तो जिंदगी को थोड़ो और इंट्रेस्टिंग बनाता है हिमाचल में अडवेंचर हर मोड बर मिलता है बसे मत करनी है उड़ने की ये उड़ान हमेशा याद रहेगी अब लैंड करते हैं और मिलते हैं उन लोगों से जो हिमाचल के कल्चर को जीवन तरकते हैं हिमाचली पुरुष थोड़े शब्दों में कहूं तो एक संतुष्ट केरश्री सोल ये लोग जमीन से जुड़े होते हैं लेकिन उनके हॉसले हमेशा आस्मान को चूते हैं इनकी साथगी, निडर्ता और विस्डम हिमाचल के हर कोने में देखा जा सकता है culture भी strong और swag भी strong और अब भाई, भाई हो तो भेंतो होगी ही हमाचल's women are the heart and the soul of this land उनकी energy ही इस मिट्टी का असली essence है उनकी energy और grace हर तरफ दिखती है घर से लेकर सोसाइटी तक एक अलग सी शक्ती होती है इनकी आखों में एक determination जो किसी भी तूफान का सामना कर सकती है she represents both tradition and modern strength एक तम टाइमलेस ये वो रोशनी है जो हमाचल को चमकाती है pure boss vibes और जब बाद श्रद्ध की आती है हमाचल में एक अलग ही अत्याद्मिक उर्जब्रवाहित होती है time to tap into that divine energy with goddess Jwala Devi यहां आस्ता और प्रकृती दोनों का एक अनोखा संगम है Jwala Devi का मंदिर एक ऐसी जगे है जहां श्रद्ध और आस्ता कभी बुचती नहीं है यहां की जोती हमेशा जगती है हमाचल की अत्याद्मिक तरंगे यहां हर कदम पर मैसूस होती है a place where faith is as steady and strong as the mountains around it और दोस्तों हमाचल आकर trekking नहीं किया तो क्या किया let's hit those trails ready हो अपने backpack के साथ यहां हर रास्ता एक नया परस्पेक्टिव खोलता है हर ट्रेक एक चालेंज है हर पीक एक अचीवमेंट every step brings you closer to understanding yourself a little more क्या नजारे है यार अगर हमत है तो try जरूर करना ऐसे ही रास्तों के बीच आता है हमाचल का एक ऐसा फोर्ट जो इतिहास के महत्वभून पन्नों में अंकित है a stronghold of stories and legacies ये है कांग्रा का अभेद्दे किला वीरता और विरासत का प्रती ये किला एक मिसाल है जिस्से हमारे पूर्वजों की हैम्मत की जलत मिलती है एक ऐसी कहानी जो हर तिवार और हर पत्थर के थ्रू हमाई पचाये गई है and trust me, the view from here, epic थोड़ा ब्रेक तो बनता है क्यूकि हमाचल की चाय के बना पहाडू का ट्रिप तो इंकॉम्प्लीट है कांग्रा वाली की चाय एक दम स्मूध और रफ्रेशिंग imagine doing a trek और फिर मिल जाए गर्मा गरम चाय life set हो जाती है यहां का टी तो वर्ल फेमस है कांग्रा टी is the real tea with every sip, you taste a piece of this land's unique flavor जैसे एक प्याली चाय हमें अपने रंग और खुजबू से अपना पन देती है वैसे ही कांग्रा वाली अपने नाम से ही हमें एक अलग एहसास जगाती है कांग्रा वाली एक जगा जहां हर पल में खुबसूरती है और हर सास में सुकूर एक बिलकुल पोस्कार परफेक्ट जगे यहां समय रुक्सा जाता है एक ऐसी वाली जो आपको हर स्ट्रेस भुलवा देगी आज गांधी जैनती के दिन ये वादी हमारे धरमशाला के पहले ड्रोंच सोका है सबनी और अपनी खुबसूरती को नए अंदाज में पेस कर लिए तो एंट करते हैं एक धमाके के साथ Ready for the Carnival? हमाचल का Carnival जो रंग और उमंग यहां होती है वो पूरे हमाचली spirit को capture करती है यहां हर festival एक celebration है और हर celebration यह याद दलाता है कि जिंदगी सिरफ जीने के लिए नहीं बलकि दिल से जीने के लिए होती है This is a party where tradition meets fun and everyone's invited A perfect note to end our adventure on यह जर्नी याद रहेगी हमेशा के लिए Full on energy, full on celebration बोले तो हमाचल का असली vibe Welcome to Kangrawali Carnival and let the party begin से झाद से जीने के लिए पर वाद आर होती है